दोस्तों, भारत देश में वैसे तो कई बिजनेसमैन हैं, लेकिन MUKESH AMBANI का नाम इस लिस्ट में सबसे टॉप पर आता है। इसके अलावा RATAN TATA भी लिस्ट में किसी से पीछे नहीं है, या फिर यूं कह लीजिए कि दोनों ही काफी बड़े लेवल के उद्योगपति हैं और एक दूसरे को हर मामले में कड़ी टक्कर देते आए हैं। परंतु अधिकतर लोगों के दिमाग में एक सवाल उठता है कि आखिर MUKESH AMBANI और RATAN TATA में से कौन सबसे ज़्यादा धनी है, अर्थात किसके पास सबसे ज़्यादा जायदाद है। और ओवरऑल देखा जाए तो दोनों एक दूसरे से काफ़ी अलग हैं। और अगर हम इसी बीच बात करें नीता अम्बानी की, MUKESH AMBANI ने अपनी वाइफ को एक नहीं, दो नहीं बल्कि तीन बार प्राइवेट जेट गिफ्ट की है। पर प्राइवेट जेट, लग्जरी कार्स और एंटीलिया के मालिक MUKESH AMBANI के पास सिर्फ छह कंपनी है। वहीं पर RATAN TATA की बात करें तो इत्तू से बंगले में रहने वाले RATAN TATA के पास एक सौ पैंतीस कंपनी है। अब आप ही बताइए, सिक्स वर्सेस वन हंड्रेड थर्टी फाइव किसकी जेब होगी भारी? अगर दोस्तों RATAN TATA अपनी पूरी दौलत अपने हाथों में ले लें तो वो भी एशिया के क्या इस दुनिया के सबसे अमीर आदमियों में अपनी गिनती करवा सकते हैं। लेकिन वो ऐसा क्यों नहीं कर रहे? तो चलिए सवालों का जवाब जानने की कोशिश करते हैं। MUKESH AMBANI vs RATAN TATA, किसका शौक है ज्यादा? तो नंबर वन पर बात करते हैं दोस्तों कि कंपनी की शुरुआत से टाटा कंपनी की शुरुआत हुई इक्कीस हजार रुपए से, जो कि टेक्सटाइल कंपनी से शुरू हुई थी, जिसकी नेटवर्थ आज पाँच लाख करोड़ हो गई है। लेकिन इक्कीस हजार से पाँच लाख करोड़ तक का ये सफर आसान नहीं था, क्योंकि अठारह सौ उनतालीस में जमशेद टाटा का स्ट्रगल चौदह साल की उम्र से शुरू हो गया था। जब उनकी ग्रेजुएशन खत्म हुई थी तो पूरे परिवार की जिम्मेदारियां उन पर आ गई थी, जिन्हें दोस्तों पूरा करने के लिए उन्होंने इक्कीस हजार जोड़ करके टेक्सटाइल ट्रेडिंग का काम शुरू किया था। फिर जैसे ही धंधे में पांव जमने लगे तो जमशेद जी ने नागपुर में एक पहले टेक्सटाइल मिल शुरू की, जहां पर उन पर लक्ष्मी जी की कुछ ऐसी कृपा हुई कि उस धंधे में प्रॉफिट को देखकर उनके मन में तीन बड़े प्रोजेक्ट शुरू करने की बात आई, जिससे न सिर्फ उनको बल्कि उनके पूरे देशवासियों को फायदा मिले। हालांकि वो अपने इस सपने को पूरा होते हुए नहीं देख पाए, लेकिन उनके नक्शे कदम पर चलते हुए उनके बेटे ने, जिनका नाम दोराबजी टाटा था, आयरन स्टील कंपनी और हाइड्रो इलेक्ट्रॉनिक पावर एस्टेब्लिश की, उनका सपना पूरा किया और साथ ही इंडिया में शुरू किया पहला इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंस। लेकिन दोस्तों इसी वक्त का सितम कह लो या फिर उम्र का पड़ाव, जल्दी ही उनका भी देहांत हो गया, जिसके बाद नाइनटीन थर्टी एट में tata group की जिम्मेवारी रतन भाई टाटा ने ले ली और पुरानी चौदह कंपनियों के चलते उन्होंने tata group कंपनी का आंकड़ा पचानवे तक पहुंचा दिया। इतना ही नहीं, इसके साथ ही जे आर डी टाटा ने इंडिया की पहली एयरलाइन टाटा एयरलाइंस की भी शुरुआत की, जिसके बाद उस गवर्नमेंट ने अपने अंडर लेते हुए उसका नाम एयर इंडिया रख दिया। पर इन सब के बाद तीन पीढ़ियों का नाम और काम आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी मिली रतन नवल टाटा जी को, जिन्होंने इसे बखूबी निभाते हुए टाटा इंडस्ट्रीज का नाम आज ग्लोबल में ऐसा फेमस कर दिया कि बच्चा बच्चा टाटा के बारे में जानता है।
और टाटा के साथ काम करना चाहता है, तभी तो आज कंपनी का नेटवर्थ पाँच लाख करोड़ तक पहुंच गया। अब बात करते हैं उस इंसान की जिसकी एक गाड़ी की कीमत में एक नॉर्मल इंसान अपना बंगला बना लेता है। और सिर्फ इतना ही नहीं, उन्होंने सिक्स फ्लोर की जितनी बड़ी अपनी पार्किंग अपने घर में बनाई है ना, उतनी तो बड़ी बिल्डिंग में मुंबई के आधी से ज़्यादा पॉपुलेशन रहती है। जी हाँ दोस्तों, आपने सही गैस किया, हम बात कर रहे हैं अंबानी की, जिसके हाथ में कोई सोने का कटोरा तो था नहीं और हमारे पापा की तरह ही उनके पापा धीरू भाई अंबानी ने भी कड़ी मेहनत करके अपनी सैलरी से सिल्वर पॉइंट जमा कर करके अपना बिजनेस शुरू किया था। पैसा जमा होने के बाद धीरू भाई अंबानी विदेश की नौकरी छोड़कर मुंबई आ गए और एक चौल में रहने लगे। बड़ी कड़ी मेहनत और संघर्ष के बाद उन्होंने रिलायंस कमर्शियल कॉरपोरेशन की शुरुआत की। ये कंपनी मसालों में ट्रेड करती थी। जब मसाले के धंधे में वो बिल्कुल सेट हो गए तो उन्होंने विमल नाम से कपड़ों का बिजनेस शुरू किया, लेकिन विमल लोगों को लुभाने में फेल हो गया और कस्टमर का रिस्पॉन्स उसे अच्छा नहीं मिला, जिसके बाद उसके स्टॉक में लोगों से इन्वेस्ट करवाने और उनके स्टॉक को बेचने का काम धीरू भाई अंबानी ने शुरू किया। लेकिन ये अपने आप में एक बहुत बड़ी बात थी कि जिस टाइम में लोग इन्वेस्ट करना नहीं जानते थे, उस टाइम में भी धीरू भाई अंबानी ने विमल के आईपीओ में लोगों से इन्वेस्ट करवाया और ऐसे इन्वेस्टमेंट करवाई कि जिसका फायदा कंपनी और इन्वेस्टर्स दोनों को भरपूर हुआ। और कुछ ही सालों में 70 करोड़ के रेवेन्यू वाले रिलायंस का रेवेन्यू 2002 में 75,000 करोड़ हो गया। लेकिन इस रेवेन्यू और बिजनेस में सक्सेस के चलते रिलायंस इंडस्ट्रीज का नाम फॉर्चून 500 में शामिल हो गया। लेकिन शायद धीरू भाई अंबानी के हिस्से में इतनी ही सक्सेस थी, इसीलिए तो इस साल उनकी तबीयत खराब होने की वजह से उनकी डेथ हो गई। उनकी मौत के बाद उनके पूरे बिजनेस को उनके दोनों बेटे मुकेश और अनिल अंबानी के बीच डिवाइड कर दिया गया, पर दोनों भाइयों के बिजनेस का तरीका काफी अलग था। इसीलिए जहां एक भाई कोर्ट में गवाही दे रहा था कि उसकी नेटवर्थ जीरो हो गई है, वहीं mukesh ambani की नेटवर्थ 7,930 करोड़ डॉलर हो गई थी। चलिए बात करते हैं इन दोनों के प्रेजेंट की, यानी कि दोनों के आज के पैसे की, क्योंकि लड़ाई तो सारी पैसे की है। क्या आप जानते हैं कि 88 मिलियन की नेटवर्थ वाले MUKESH AMBANI Reliance retail, Reliance petroleum और रिलायंस जियो जैसी कंपनी के मालिक हैं। वहीं पर 135 कंपनी की सब्सिडीज होते हुए भी टाटा इंडस्ट्रीज की नेटवर्थ हमेशा अंबानी से कम रहती है। पर आखिर ऐसा क्यों, आइए जानते हैं। हम तो सब जानते हैं कि रिलायंस इंडस्ट्रीज अभी लिमिटेड सेक्टर में ही काम करती है, लेकिन वहीं पर tata group ऑलमोस्ट हर फील्ड में काम कर रहे हैं, जैसे स्टील, केमिकल, आईटी, ऑटोमोबाइल्स वगैरह। 135 से ज़्यादा कंपनी की सब्सिडीज होने के बाद भी tata group की नेटवर्थ अंबानी से कम कैसे, आप ये जानना जरूर चाहेंगे। तो चलिए आपकी क्यूरियोसिटी खत्म करते हुए आज हम आपको बता देते हैं mukesh ambani की नेटवर्थ इसलिए ज़्यादा है क्योंकि रिलायंस कंपनी में 48% से ज़्यादा शेयर के वो मालिक हैं और जब शेयर ही लगभग आधे से ज़्यादा उनके नाम है तो जाहिर सी बात है कंपनी को जितना फ़ायदा, आदमी की इतनी ज़्यादा वैल्यू बढ़ेगी।
इसीलिए तो सितंबर 2020 में अंबानी की नेटवर्थ 88 बिलियन डॉलर हो गई थी। वहीं पर हम बात करें RATAN TATA जी की, तो RATAN TATA की tata group में एक परसेंट से भी कम के शेयर के वो मालिक है, क्योंकि उनके ग्रुप का छियासठ प्रतिशत शेयर उनकी कंपनी अलग अलग ट्रस्ट जैसे sir RATAN TATA, sir Dorabji Tata trust या फिर टाटा एजुकेशन ट्रस्ट, इन सब ट्रस्ट पर डोनेट करती है, जो कि इंडिया की एजुकेशन, हेल्थ, लिविंग, अच्छे जनरेशन और आर्ट कल्चर जैसे अलग अलग सेक्टर पर काम कर रहे हैं। मतलब कि बंदे को 135 प्लस कंपनियां मिली थी अपने नाम करने के लिए, लेकिन फैमिली वैल्यूज को आगे बढ़ाते हुए वो कंपनी का टू थर्ड से भी ज़्यादा हिस्सा देशवासियों को दान कर रहे हैं। इसका मतलब समझ रहे हैं आप? इसका मतलब ये है कि अगर वो सिर्फ चैरिटी वाले RATAN TATA जी अपने नाम कर लें तो आज वो शायद इंडिया के नहीं एशिया के सबसे अमीर आदमी हो जाएं। लेकिन कहते हैं ना कि जैसे खर्चे वैसे चर्चे, घर गाड़ी पैसा, इन दोनों के पास सब कुछ है, लेकिन फिर भी क्यों हम देखते हैं कि एक एक खर्चे तो दूसरे से कम होते हैं, चर्चा क्योंकि बस दोस्तों पैसा बोलता है, लेकिन जिसको दिखावा करना आता है उसका पैसा कुछ ज़्यादा ही बोलता है। तभी तो अंबानी ने जब अपनी बेटी की शादी में 110 करोड़ का खर्च किया तो चर्चे बड़े जोरों शोरों से सुनाई दिए। और जैसा कि मैंने आपको इंट्रो में ही बताया था कि MUKESH AMBANI ने अपनी वाइफ नीता अम्बानी को एक नहीं बल्कि तीन बार 1000 स्क्वायर फीट का प्राइवेट जेट गिफ्ट किया है, जिसकी कीमत करोड़ों में होती है। लेकिन चौंकिए मत, अभी उनके खर्च खत्म नहीं हुए। उनके पास एक यार्ड भी है जिसकी स्पेशली सोलर ग्लास रूफ बनाई गई है और जिसकी अप्रॉक्स कीमत 700 करोड़ है। अब पति जब इतने खर्चे कर रहा है तो बीवी क्यों पीछे रहे, इसीलिए नीता अम्बानी को हमेशा नए डिजाइनर कपड़े, ब्रांड वॉचेज और महंगे बैग्स के साथ ही देखा जाता है। वहीं अगर RATAN TATA जी के खर्चों की बात करें तो उनकी आइडियोलॉजी हमेशा सिंपल लिविंग की ही रही है और उन्होंने अपने पैसे को हमेशा स्टार्टअप में ही इन्वेस्ट किया है ताकि उनकी कंट्री और उनकी कंट्री के लोग दोनों ही आगे बढ़ सकें। इसके अलावा उनकी टाटा हेल्थ केयर खुद को एक्सपेंड करते हुए इंडिया की 25 स्टेट्स और यूनियन टेरिटरीज में फैल गई है। tata group अब अपनी कंपनी की तरह सोशल वर्क फील्ड में भी पैर फंसाने लगा है, चाहे वो वाटर सैनिटाइजेशन हो, स्पोर्ट्स हो, डिजास्टर हो या फिर सोशल जस्टिस ही क्यों ना हो। tata group लोगों की बिना किसी पब्लिसिटी के काम कर रहा है। अब ये तो साफ है कि वैल्यूज और एथिस्ट किसके इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि एक बिजनेसमैन अगर गुलाब भी खरीद लेता है तो उसकी हवा उड़ने लगती है, मतलब कि उसकी न्यूज़ बनने लगती है, और दूसरा बिजनेसमैन है जो कि बिल्कुल चुपचाप अपना सोशल वर्क किए जा रहा है। अब दोस्तों आप ही बताइए, दोनों बिजनेसमैन एक जैसी मेहनत करके अपनी कंपनी को आगे पहुंचा देते हैं, लेकिन एक इंसान चुपचाप दुनिया की नज़रों से बचकर अपना काम किए जा रहा है और दूसरा छोटे से छोटा खर्च करके लाइमलाइट में आ जाता है। इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिएगा। इसी के साथ अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। Thanks for watching.